नमस्कार दोस्तों। में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है। वजह से अस्थमा, ब्रॉंकाइटिस और सियो पीडी से पीडित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है। साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में एम सॉल्विन सिरप की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते है। लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में एम सॉल्विन सिरप की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। एम सॉल्विन सिरप को खाना खाने के बाद लेना रेकमेंड़ होता है। तोर पर 2 साल से लेकर 6 साल तक के बच्चों को डॉक्टर 2.5 मिलिलिटर एम सॉल्विन सिरप को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सला देते हैं। और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलिलिटर एम सॉल्विन सिरप को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सला देते हैं। एम सॉल्विन सिरप की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको एम सॉल्विन सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि एम सॉल्विन सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। दो साल से कम उम्र के बच्चों को एम सॉल्विन सिरप को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। जमा बलगम पतला होकर आसांई से बाहर निकल सके और इसके अलावा आपको बर्फ व ज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। लगातार ज्यादा लंबे समय तक M.Solven syrup को लेना recommended नहीं होता है। अगर आपको M.Solven syrup को लेते हुए एक सब्ता से भी अधिक का समय हो चुका है। और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है। तो आपको डॉक्तर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए। ताकि आपका डॉक्तर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जाँच करवा सके। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में M.Solven syrup को लेने के बाद ज्यादा नीन्द नहीं आती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को M.Solven syrup को लेने के बाद नीन अधिक आती है या चक्कर आते ह तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्क्ता की आवशक्ता होती है M-solven syrup के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि M-solven syrup के साथ शराब का सेवन करने की वज़ह से side effects होने का जोखिम अधिक हो जाता है और नींद आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है Blood pressure बहुत ज्यादा होने पर और कोई दिल से संबंधित बीमारी होने पर M-solven syrup को बहुत ही साथानी से दिया जाता है इसलिए इन conditions में डॉक्टर की सलाह के बिना M-solven syrup को नहीं लेना चाहिए अगर किसी व्यक्ति को M-solven syrup या इसके किसी भी ingredient से allergy है तो ऐसे व्यक्तियों को M-solven syrup का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए ज्यादातर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को M-solven syrup को न लेने की ही सलाह देते हैं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को M-solven syrup को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को M.Solven सिरप को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका M.Solven सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं